Hello friends, welcome back to my channel Pratibha Bagiya. और आज मैं बात करने वाली हूँ कि अगर आपको गार्डनिंग शुरू करनी है तो कैसे करें। आज की वीडियो beginners के लिए है जो गार्डनिंग को शुरू करना चाहते हैं और शुरू नहीं कर पा रहे हैं या फिर समझ में नहीं आ रहा है कि कैसे शुरू करें, कौन से पौधे लगाएं, मिट्टी कहाँ से अरेंज करें, खाद कहाँ से अरेंज करें। गार्डनिंग की शुरुआत करनी है तो हमें पॉट की चिंता होने लगती है कि हम पॉट कहाँ से लाएं और खाद कहाँ से ले आएं। ज़रूरत नहीं है, अगर हम शुरुआत करना चाहते हैं तो ज़ीरो बजट से ही शुरू कर सकते हैं और खाद भी खरीदने की ज़रूरत नहीं है और ना ही बहुत अधिक मिट्टी की ज़रूरत है। और गार्डनिंग शुरू करना है तो बहुत ढेर सारे पौधे एक साथ बिल्कुल ना लगाएं। और अगर गार्डनिंग शुरू करनी है, फ्लावर्स लगाने हैं तो क्या लगाएं और कैसे लगाएं। तो देखिए, मैंने सबसे पहले गार्डनिंग बिल्कुल वेस्ट मटेरियल में ही शुरू किया हुआ था और आप मेरे गार्डन में देख रहे होंगे ये डब्बे हैं और जो कट्टे या झोला जो कुछ भी है वही सब कुछ में मैंने शुरू किया था। देखिए, ये सब कुछ वेस्ट में ही लगा हुआ है और मैंने कुछ खरीदा नहीं है। मिट्टी मुझे बाहर खेत से मैंने मंगा ली थी और खाद वगैरह बिल्कुल नहीं था मेरे पास। और मैंने अपने घर में जो चाय बनती है उस चाय को जब पत्ती निकलती है तो धुल के सारा मैं इकट्ठा करती जाती हूँ। ये देखिए इस तरह से। और ये मैं सुखा के इसको स्टोर करती हूँ। और ये जब मैं चाय छानती हूँ उसी समय तीन पानी से पत्ती को धुल के फिर इस डिब्बे में डालती जाती हूँ। फिर मैं इस डिब्बे की जब भर जाता है, ये किचन में डिब्बा रखती हूँ और जब ये भर जाता है तो इसको ला के मैं फैला देती हूँ, सुखा के रख लेती हूँ और इसको मिट्टी में मैं मिला देती हूँ। और खाद नहीं है फिर भी मैं देखिए मैं पॉट को कैसे भरती हूँ। चाय को मैंने उसमें मिला दिया है मिट्टी में और एक मुट्ठी राख मिल जाएगी और उसमें दो चम्मच, एक चम्मच हल्दी डाल दीजिए मिट्टी में, चम्मच हल्दी मिला के मिट्टी बना लीजिए। और ये देखिए, ये जो कुछ भी किचन वेस्ट वगैरह निकलता है ये सब कुछ मैंने मैं इकट्ठा करके रखती हूँ। और इसको मैं अपने जब ग्रो बैग या कंटेनर कोई भी भरती हूँ तो उसमें नीचे मैं गार्डन वेस्ट, किचन वेस्ट की लेयर लगाती हूँ और सूखे पत्ते भी इकट्ठा करती हूँ। और इस तरह का गीला जो वेस्ट होता है ये सब कुछ को एक लेयर गीली लगा के, एक लेयर सूखी लगा के मैं ग्रो बैग भरना हो या फिर जो भी डिब्बा वगैरह भरना हो, वही सब कुछ में मैं भरती हूँ और ये मिट्टी में मैं मिला देती हूँ तो खाद की भी कोई ज़रूरत नहीं है। और इस तरह से देखिए मिट्टी बना लेंगे और ग्रो बैग या गमले की कोई टेंशन नहीं है। आप चाहें तो झोले वगैरह में शुरू कर सकते हैं, पुराना डिब्बा या देखिए इस तरह की बॉटल्स निकलती हैं तो इस तरह की बॉटल्स में मेरी आप पुरानी वीडियोस में जाके देखेंगे तो ये सारी बॉटल्स में मैंने टमाटर लगाए हुए थे और टमाटर बहुत अच्छे फले थे। और अब मैं इनमें देखिए फ्लावरिंग प्लांट लगा दी हूँ और फिर से टमाटर के पौधे तैयार हो रहे हैं। मैं फिर इनमें यहाँ नीचे से टमाटर के पौधे निकाल के मैंने लगाए थे, बहुत ही अच्छे टमाटर हुए थे। तो इस तरह से देखिए गमले नहीं हैं, पॉट नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। आप चाहें तो ये इस तरह से वेस्ट चीज़ों का यूज़ करके गार्डनिंग कर सकते हैं। और देखिए इस तरह के जो डिब्बे वगैरह हैं, ये सब कुछ कुछ भी वेस्ट नहीं होता है। ये सारे देखिए इसमें मैंने फ्लावरिंग प्लांट लगाए हुए हैं। यहाँ देखिए मैंने कट्टे में ये टमा, ये बैगन का पौधा लगाया हुआ है। बैगन बहुत ही अच्छा फला हुआ था। अभी तो मैंने हार्वेस्ट भी किया है, लेकिन फिर भी देखिए अभी इसमें छः से सात फ्रूट लगे हुए हैं और प्लस इसमें फ्लावरिंग भी बहुत है। देखिए ये सब में गुलदाउदी के पौधे लगे हुए हैं। ये सब कुछ वेस्ट में ही लगा हुआ है। पुराना टब था जो फूट गया था, उसमें भी मैंने देखिए इसमें लौकी की बेल लगाई हुई थी, लौकी की बेल मैंने निकाल दी है और इसमें देखिए पालक लगी हुई है। यहाँ पे देखिए मैंने इसमें अरबी लगाई हुई है ये झोले में और इसमें एक गांठ से देखिए बहुत सारी अरबी मैंने देखिए यहाँ पे रिपोर्ट की हुई है। अरबी लगाते हुए मैंने वीडियो डाली हुई है और आप चैनल पे जाके देख सकते हैं। और देखिए एक गांठ मैंने इसमें छोड़ दी थी और ये भी देखिए फिर से फैल गया है और काफ़ी अच्छे पत्ते हुए हैं। तो इस तरह से आप वेस्ट चीज़ों का यूज़ करके आप उसमें लगा सकते हैं। और देखिए पत्तेदार सब्जियां लगाने के लिए आपको बहुत गहरे कंटेनर की ज़रूरत नहीं है। देखिए मैंने इसमें सोआ लगाया हुआ है, ये एक तगाड़ है, ये फूट गया था तो मैंने इसमें लीफी वेजिटेबल्स मैं इसमें अक्सर लगाती हूँ। और यहाँ पे देखिए जो डिब्बे वगैरह हैं इसमें पत्थर चट्टा है, फ्लावरिंग प्लांट है, सब लगाया हुआ है। तो गार्डनिंग करने के लिए पॉट की कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। और जब भी मिट्टी की ज़रूरत हो, मिट्टी आप किसी भी पार्क से या फिर खेत वगैरह से मिट्टी लाके और जब भी शुरू करें गार्डनिंग तो दो चार पौधों से ही शुरू करें। और अगर आप नर्सरी से पौधे ला रहे हैं तो पौधे ले आइए और उसके बाद आप उसको कम से कम एक हफ्ते के लिए आप अपने घर पर ला के रखें, तुरंत रिपोर्ट ना करें उसको। और देखिए ये मैंने इसमें पुदीना लगाया हुआ है, ये गत्ता है। तो इस तरह की वेस्ट चीज़ों का भी यूज़ करके आप पौधे लगा सकते हैं और वेस्ट में ही लगाएँ तो ज़्यादा अच्छा है। आगे बहुत ज़्यादा शुरू में खर्च ना करें और गार्डनिंग को फ्री में भी किया ही जा सकता है। बिल्कुल फ्री में ही मैंने देखिए शुरू किया था और ये देखिए बोरी वगैरह में प्लांट्स लगे हुए हैं और देखिए बोरी में ही बैगन का पौधा लगा हुआ है और देखिए खाद के लिए जो भी है, ये देखिए चाय की पत्ती है, मैं आके ऐसे बोरी पे फैला के सुखा के रख लेती हूँ। खाद भी फ्री में हो जा रही है और जो कुछ भी किचन वेस्ट वगैरह निकल रहा है उसको इकट्ठा करिए और मिट्टी में मिला के थोड़ी थोड़ी मिट्टी डाल के लेयरिंग करके आप इसको भर के रख सकते हैं तो खाद भी बन जाएगी। और अगर खाद नहीं बनाना है, मैं तो बिल्कुल इसको अब एक ही बार मैंने खाद बनाया हुआ था और अब मैं खाद नहीं बनाती हूँ। और इस तरह से देखिए गीला किचन वेस्ट और चाय की पत्ती, हल्दी और सूखी गार्डन वेस्ट को इकट्ठा करती हूँ और मैं पॉट भरती हूँ। यहाँ देखिए मैंने एक लेयर गार्डन वेस्ट जो सूखा ये ड्राई लीव्स का होता है, जो हार्ड जो कुछ भी प्रूनिंग वगैरह करती हूँ मैं उसको सुखा के रख लेती हूँ। तो देखिए ये पॉट मैं भर रही हूँ, ये थर्माकोल बॉक्स है और ये काफ़ी बड़े बड़े होते हैं, तो इनको भरना भरने में बहुत ज़्यादा मिट्टी लगती है। तो इस तरह से अगर हमको खाद, मैं तो खाद नहीं बनाती हूँ और इसी तरह से लेयरिंग करके एक बार ये सूखा किचन, जो सूखा गार्डन वेस्ट है इसको डाल दिया है। इसके ऊपर से देखिए किचन वेस्ट भी डाल रही हूँ और अब इसके ऊपर से मैं मिट्टी भर दूंगी। मिट्टी में बस हल्दी, सूखी चाय की पत्ती और थोड़ी सी गोबर की खाद बस मिला के इसी तरह से मैं ये पॉट वगैरह भर लेती हूँ। जो भी आप बड़े बड़े टब वगैरह देख रहे हैं, अगर आप रेगुलर व्यूअर होंगे मेरे तो आप मेरे पॉट को भरने का तरीका देखे होंगे। और इतने बड़े बड़े से पॉट हैं, टब हैं, इन सबों को भरने में काफ़ी सारी मिट्टी लगती है। तो इस तरह से अगर हम सब कुछ वेस्ट वगैरह नीचे डाल के और उसके ऊपर मिट्टी डालें तो हमें खाद बिना इंतज़ार, बिना कीड़े, बिना बदबू के खाद भी मिल जाएगी और पॉट भी भरने में बहुत आसानी होगी। काफ़ी कम मिट्टी में पूरा पॉट भर जाता है। और इस तरह से आप देख रहे होंगे मेरा गार्डन मैं एक ही जगह इकट्ठा करके नहीं रखती हूँ, काफ़ी दूर दूर भी रखा हुआ है और जहाँ से दीवार वगैरह उठी है तो इस तरह से मैंने वेस्ट चीज़ों का स्टैंड भी बनाया हुआ है। अपने का शौक़ है तो वो इस तरह से आप अपने शौक़ को पूरा कर सकते हैं। और देखिए एक दो पौधा आप नर्सरी से गेंदे का ले आइए या फिर आपके पास सूखे फूल हों तो मिट्टी में डाल के इस तरह से देखिए मैंने नर्सरी भी तैयार की हुई है और कटिंग से भी पौधे तैयार किए हुए हैं। गेंदे की कटिंग बहुत आसानी से लग जाती है। यहाँ से देखिए ये छोटी छोटी रूट्स जो निकल रही हैं, अगर मैं यहाँ से अभी इसको जब थोड़ा इसको रिपोर्ट कर लूँगी तो मैं इसके ऊपर से जब पिंचिंग करूँगी तो यहाँ से पिंचिंग करूँगी और इसकी जो ऊपर की टिप को कट करूँगी, इसको भी मैं कटिंग के तौर पे बालू में लगा दूँगी तो बहुत अच्छे से पौधे तैयार हो जाएँगे। ये देखिए, ये आप देख रहे होंगे, ये ग्रो बैग्स में, ये नर्सरी ग्रो बैग मैं फेंकती नहीं हूँ। और देखिए, इसमें मैंने कटिंग से लगाया हुआ था और कितनी अच्छी रूटिंग दिख रही है इसमें। और कटिंग जब भी लगाएँ तो बालू में लगाएँ, बालू बहुत आसानी से बालू में लग जाती है कटिंग। और यहाँ पे देखिए, मैंने ये गुड़हल वगैरह लगाया हुआ है जो तो इस तरह से देखिए मैंने गुलदावदी वगैरह की भी बहुत सारी कटिंग तैयार की हुई है, पौधे भी तैयार हो गए हैं। तो कहने का ये मतलब है कि आप बिल्कुल ज़ीरो बजट में गार्डनिंग कर सकते हैं और उसको आप बहुत अच्छे से आप अपना शौक़ पूरा कर सकते हैं। इस समय आप बारिश के मौसम में गुड़हल की कटिंग, गुलाब की कटिंग, गेंदे की कटिंग और देखिए ये गुलदाउदी की कटिंग, ये बिल्कुल मरता हुआ पौधा था जिसमें थोड़ी सी कटिंग को निकाल के मैंने लगाया और मेरा पौधा ये बिल्कुल बच गया है। अब इतने सारे पौधे मेरे तैयार हो गए हैं। तो इस तरह से देखिए वेस्ट चीज़ों का यूज़ करके हम बहुत अच्छे से गार्डनिंग कर सकते हैं। फ्री में जो लीफी वेजिटेबल्स हैं, कुछ तो हमारे किचन में ही बीज मिल जाएँगे, जैसे धनिया है, सरसों है, चना है और लहसुन के जो भी बल्ब होते हैं, जो कलियाँ हम लोग छीलते हैं, उनमें से आप कुछ कलियों को ला के आप मिट्टी में डाल सकते हैं। तो छोटे छोटे पॉट्स में बहुत अच्छे से ये तैयार हो जाएँगी और फ्री में ही आप बिल्कुल तैयार कर सकते हैं। और पूरी गार्डनिंग कैसे आपको करनी है, सारा कुछ एक ही वीडियो में नहीं बताया जा सकता है। तो मैंने जितना हो सका है उतना कोशिश किया है कि मैं आपको बता सकूँ और उम्मीद करती हूँ कि आपको समझ में भी आया होगा। तो आप छोटी छोटी cuttings को लाके अभी लगा सकते हैं और बहुत ज़्यादा पौधे एक साथ ना लगाएँ क्योंकि आप उसको केयर नहीं कर पाएँगे और समझ में भी नहीं आएगा। तो थोड़ा थोड़ा शुरू करेंगे तो करते करते सीख जाएँगे और जब हमारी लगन होती है तो हम हर एक काम कर सकते हैं। तो इस तरह से आप सूखे हुए फूल को गेंदे की उससे नर्सरी तैयार कर सकते हैं। इस समय आप गेंदा लगाइए, सदाबहार लगाइए और गुलदावदी लगाइए। ये गुलदावदी की कटिंग ज़रूर लगाइए और गेंदे की, ये ठंड में बहुत ही खूबसूरत बना देंगे आपकी छत को। मैंने भी बहुत सारे पौधे तैयार कर लिए हैं। और देखिए जो मैंने कटिंग लगाई है, ये मेरा मदर प्लांट है, दो कलर है यहाँ पे, ये दोनों कलर लगाया हुआ है। और तीन से चार कलर मेरे पास गुलदाउदी हो गई है और सब अब आने वाले समय में जब खिलेंगे तो बहुत ही सुंदर लगने वाली है मेरी छत। और चलिए, उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपको समझ में आ गई होगी। और अगर वीडियो ज़रा भी अच्छी लगी हो, ज़रा भी इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट्स करके ज़रूर बताएँ कि मेरी वीडियोज़ आपको कैसी लगती हैं। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thank you.